हेलो गाइस, अगर आप लोगों के पास Vivo Y अट्ठाईस five G mobile phone और आप अपने इस मोबाइल फ़ोन में fingerprint app lock setting का यूज़ करना चाहते हो, यानी कि आप अपने मोबाइल फ़ोन में App lock को सेट करना चाहते हो, उसके साथ साथ जो App lock होता है उसमें fingerprint को भी ऐड करना चाहते हो, जिससे आपकी जो App lock होता है उसे आप फिंगर से भी अनलॉक कर पाओ, तो आप इस सेटिंग को किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन में कर सकते हो, आज के इस वीडियो में आप लोग को इसकी जो सेटिंग होती है उसके बारे में बताने वाला हूँ। सो ये जो वीडियो ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल और नॉलेजफुल होने वाला है। इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। सो गाइस, आपको इस फ़ोन में fingerprint app lock setting को करने के लिए सबसे पहले जो फ़ोन की सेटिंग होती है उसे ओपन करना होगा। आप जैसे ही फ़ोन की सेटिंग को ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके से आपको फ़ोन की सेटिंग ओपन होकर शो होगी। तो यहाँ पर आपको स्वाइप करके नीचे आना होगा। आप जैसे ही नीचे आओगे तो यहाँ पर गाइस आपको एक ऑप्शन होगा कुछ इस तरीके से सिक्योरिटी का। तो ये जो सिक्योरिटी का ऑप्शन है आपको इस पर क्लिक करना होगा। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके के ऑप्शन मिलेंगे जिसमें आपको थोड़ा नीचे आना होगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन होगा प्राइवेसी एंड ऐप एन्क्रिप्शन का, तो इस पर क्लिक कर देना होगा। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे तो ये यहाँ पर बोलेगा कि आपको App lock के लिए जो भी नया पासवर्ड रखना है उस नए पासवर्ड को यहाँ पर दीजिए। तो मुझे App lock के लिए जो भी मेरा नया पासवर्ड रखना है उस पासवर्ड को मैं यहाँ पर दे देता हूँ कुछ इस तरीके से। इसके बाद सेम उसी पासवर्ड को डबल से देखिए कंफर्म कर देना है। इतना करते ही कुछ इस तरीके से ये एक सिक्योरिटी आंसर मांगेगा, जो कि अगर कभी आप जो App lock का पासवर्ड होता है उसे भूल जाओ तो आप इस सिक्योरिटी आंसर को देके App lock को यहाँ पर ठीक कर सकते हो। इतना करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा, तो आपको ऐड लेटर कर देना होगा। इतना करते ही आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन होगा ऐप एन्क्रिप्शन का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना होगा। आप जैसे ऐप एन्क्रिप्शन पे क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से आपके फ़ोन की सभी ऐप आपको यहाँ पर शो होने लग जाएगी। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, जिस भी ऐप पर यहाँ पर fingerprint app lock लगाना है उसके सामने वाली बटन को ऑन करना है, App lock टाइम पे क्लिक करना है, सेकंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। इतना करने के बाद आपको बैक आ जाना है। आप जैसे ही बैक आओगे तो यहाँ पर जो ऐप होती है उस पर लॉक लग जाएगा, लेकिन अभी यहाँ पर सिर्फ जो पिन होता है उसी से वो ऐप अनलॉक होगी। आपको फिंगर से अनलॉक कराने के लिए डबल से सिक्योरिटी पे क्लिक करना होगा, नीचे आना होगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन होगा fingerprint का, तो आपको क्लिक करना होगा और आपका जो भी होम स्क्रीन का यहाँ पर पैटर्न होता है उस पैटर्न को देना होगा। पैटर्न को देने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर एक ऑप्शन होगा प्राइवेसी एंड ऐप एन्क्रिप्शन का, तो इसके सामने इस बटन को ऑन कर देना होगा। ऑन करने के बाद जो भी App lock का पासवर्ड होता है उसे देना होगा। App lock के पासवर्ड को यहाँ पर कुछ इस तरीके से देने के बाद यहाँ पर ये बटन ऑन हो जाएगा। इसके बाद मैंने एल्बम पे App lock किया था, तो मैं एल्बम को ओपन करता हूँ तो यहाँ पर देखिए फिंगर मांग रहा है। मैं जैसे यहाँ पर फिंगर को देता हूँ तो यहाँ पर अनलॉक हो जाता है। तो गाइस कुछ इसी तरीके से आप भी अपने फ़ोन में इस सेटिंग का यूज़ कर सकते हो। Thanks for watching.